तो गाइस sourav joshi भारत का number one blogger, sourav joshi Bharat का सबसे बड़ा ब्लॉगर। पर वो क्या है ना, अब सौरभ भाई को थैनोस क्या कैरी मिनाटी भी नीचे नहीं गिरा पाएगा। देखो भाई sourav joshi पे हर दिन कोई ना कोई एलिगेशन लगते रहते हैं और वो कितने सच होते हैं और कितने झूठ वो सबको पता है। पर ये जो भी लोग हैं जो एलिगेशन लगाते हैं व्यूज पाने के लिए, वो इंसान नहीं बल्कि इंसान के नाम पे टट्टी है। क्या मतलब वही टट्टी इंसान मैं हूँ। तो भाई आज की वीडियो में हम sourav joshi की सबसे पुरानी वीडियो देखेंगे, यानी उनका पहला ब्लॉग देखेंगे। और देखने के साथ ही एक बार फिर हम sourav joshi को थोड़ा सा रोस्ट नहीं करेंगे। पर अब sourav joshi के फैंस कहेंगे ये भाई गरीबों के रेमी शेरगिल, तू sourav joshi को रोस्ट करेगा या नहीं करेगा? तो भाई वो तो तुम्हें वीडियो में आगे ही पता चलेगा, क्योंकि व्यूज तो मुझे भी चाहिए ना। तो भाई ये है sourav joshi का first vlog video, जिसमें ये कुरुक्षेत्र घूमने गए हैं। और ये वीडियो करीब चार साल पहले अपलोड की गई थी और उस टाइम मैं अपने चैनल पे गेम प्ले वीडियो अपलोड किया करता था। बताओ कितना बड़ा किया था मैं। बट भाई मेरे को कोई आइडिया नहीं है कि ये वीडियो कैसा होने वाला है, अभी तक मैंने ये वीडियो नहीं देखी है, तो चलो देखते हैं।
Hey guys, welcome back to my channel. So today I am going to Kurukshetra. मैं कुछ वीडियोस रिकॉर्ड करूँगा वहाँ पे, वो मैं आपको दिखा दूँगा एंड कुछ फ़ोटोग्राफ भी मैं क्लिक करूँगा अपनी खुद की। सो, उसको मैं लास्ट में स्केच करेंगे। तो अभी चलते हैं, वहाँ का क्या सीन होता है देखते हैं। तो चलिए चलते हैं।
देखो भाई अब यहाँ पे sourav joshi थोड़े से डरे हुए लग रहे हैं। sourav joshi को देख के ऐसा लग रहा है कि कोई इनका चॉकलेट लेके भाग गया है। अब मैं सौरभ भाई का मजाक नहीं बना रहा हूँ, बल्कि ये कह रहा हूँ कि जब भी कोई बंदा कैमरे के सामने पहली बार आता है तो ऐसा हाल सबका होता है। इनफैक्ट मेरे साथ भी हुआ था, जब मैंने पहली बार फेस कैम किया था तो मेरे लॉयल सब्सक्राइबर्स ने तो मुझे ये कहा था, मेरे तो लिटरली सब्सक्राइबर्स घटने लगे थे, जिसके कारण मैंने अपनी पहली फेस कैम वीडियो डिलीट कर दी थी। और ऐसे बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो सक्सेस पाने के बाद अपना पहला वीडियो डिलीट कर देते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि वो अपनी पहली वीडियो में बहुत वियर्ड दिख रहे होते हैं। बट सौरभ भाई को इस चीज के लिए मैं सैल्यूट करना चाहूंगा, क्योंकि इसके लिए गट्स चाहिए होता है, जो एक टाइम पे मेरे पास भी नहीं था।
यहाँ से अराउंड दो घंटे लगते हैं पहुँचने में। So now we have reached Kurukshetra. अभी हम हैं ब्रह्म सरोवर पे। अभी हम थोड़ा स्नान कर रहे हैं पानी में। And yes, I know how to swim.
अब ये देखने के बाद मुझे अपने पुराने दिनों की याद आ गई, जैसे sourav joshi यहाँ पे कूल दिखने के लिए ऐसे मुंह बना रहे हैं, कभी मैं भी कूल दिखने के लिए ऐसा ही मुंह बनाया करता था, बिल्कुल ऐसे। और ये चीज सिर्फ मैं ही नहीं करता था, बल्कि वो सभी लोग किया करते थे जो उस टाइम सोशल मीडिया पर हुआ करते थे। वो ऐसे ही मुंह बना के अपनी फोटोज इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे अपलोड किया करते थे। देखो भाई जिस टाइम sourav joshi ने ब्लॉग डालना स्टार्ट किया था, उस टाइम मैं अपने इसी चैनल पे पबजी का वीडियो अपलोड किया करता था। मेरे चैनल का नाम स्टड गेमिंग हुआ करता था। मुझे sourav joshi के बारे में दो हज़ार बाईस में पता चला और मुझे इस बात का अभी तक गम है, क्योंकि अगर मैं पहले से ही sourav joshi को फॉलो करता ना, तो भाई सच बता रहा हूँ आज मैं भी एक ब्लॉगर होता और आज मेरे चैनल पे भी अस्सी लाख सब्सक्राइबर्स होते।
And this is how I am shooting my videos. I use selfie stick. ये काफ़ी बड़ा रथ है अर्जुन का।
वॉल पेंटिंग्स। अब हम जा रहे हैं म्यूज़ियम में। सो गाइस, म्यूज़ियम तो हमने देख लिया है, काफ़ी इंटरेस्टिंग था। अगर आप एक आर्टिस्ट हैं तो आपको विज़िट करना चाहिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग पेंटिंग्स थी, काफ़ी डिटेल पेंटिंग्स थी। अब हम जाएंगे कुछ टेम्पल्स में एंड फिर उसके बाद घर। एंड घर जाके मैं कुछ फ़ोटोग्राफ सेलेक्ट करूँगा, जो भी मैंने फ़ोटोग्राफ क्लिक किए यहाँ पे खुद की, एंड फिर उसका स्केच बनाएंगे।
देखो भाई, जहां तक मुझे पता है sourav joshi ने ये वीडियो पहले ही शूट कर ली थी, उसके बाद इसकी डबिंग की थी। sourav joshi ने अपने कई सारे वीडियो में ये बताया हुआ है। पर मैं तुमसे यहाँ पे एक सवाल पूछना चाहूंगा, इस वीडियो को देख के तुम्हें क्या लगता है, तुम इस वीडियो को देख के क्या महसूस करते हो? अब मुझे पता है कि तुम में से आधे लोगों का जवाब ये होगा कि sourav joshi उस समय खाना नहीं खाते होंगे तभी इतने पतले हैं, ये तुम्हें लग रहा होगा। पर भाई अब मुझे क्या लगता है मैं वो तुम्हें बताता हूँ। अभी के टाइम अगर तुम देखो तो सौरभ भाई के पास गाड़ी है, कपड़ा है, मकान है, मतलब सब कुछ है। पर उस टाइम sourav joshi के पास सिर्फ एक आर्ट चैनल था और आर्ट बनाने का टैलेंट भी था, जिसके दम पे इन्होंने इतना बड़ा सक्सेस हासिल किया है। अभी के टाइम इनकी ये वीडियो देख के बिल्कुल नहीं लगता कि ये सेम वही sourav joshi है। बट भाई सही बताओ तो मुझे ये वीडियो देख के बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिली है। sourav joshi ने नो डाउट बहुत स्ट्रगल किया है और इतना ज्यादा स्ट्रगल किया है कि जितना अनन्या पांडे और अर्जुन कपूर को करने में सदियां बीत जाएंगी। और इस चीज से किसी को फर्क पड़े ना पड़े, पर जितने भी लोग sourav joshi को देखते हैं उनको फर्क जरूर पड़ेगा।
Hey guys, I hope you enjoyed video. So अब मैं स्केच ड्रॉ करूँगा, जो भी फ़ोटो मैंने थंबनेल पे लगाई है वही फ़ोटोग्राफ का मैं स्केच बनाऊँगा। So let's see its time lapse video.
अब sourav joshi के इस वीडियो से किसी को कुछ मिले या ना मिले, पर भाई मुझे मोटिवेशन बहुत मिली है। इस वीडियो से मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला है। अगर तुम ध्यान से देखोगे तो तुम्हें भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और भाई इस वीडियो के बाद मेरे मन में sourav joshi के लिए इज्जत कुछ और बढ़ गई है। और जो लोग sourav joshi पे एलिगेशन लगाते रहते हैं कि sourav joshi ये है वो है, तो भाई बी ए मैच्योर, क्योंकि अगर तुम सौरभ का तीन चार साल पुरानी वीडियो देखोगे तो तुम्हें साफ साफ पता चल जाएगा कि ये पहले कैसे थे और अब कैसे हैं। और हाँ, इनका लाइफ जरूर चेंज हो चुका है, पर भाई मुझे बिहेवियर में इतना सभी चेंज देखने को नहीं मिला। कुछ भी कह लो भाई, मेरे तो अभी पंद्रह हजार ही सब्सक्राइबर्स हैं, बट sourav joshi का ये वीडियो देखने के बाद मैं और मेहनत करूंगा, हार्ड वर्क करूंगा। sourav joshi की ये पहली वीडियो ने मेरे कई सारे सवालों का जवाब दे दिया है। और हाँ, जो जो क्रिएटर सक्सेस पाने के बाद अपनी पहली वीडियो डिलीट कर देते हैं क्योंकि उनको शर्म आती है, तो भाई उनको ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अब लोग तो कुछ ना कुछ कहेंगे, उनका काम ही है कहना, बट उनकी उस वीडियो को देख के जो दूसरे लोगों को मोटिवेशन मिलेगा ना, वो मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा होगा। बाकी गाइस आज की ये वीडियो हम यही रैप अप करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कमेंट में ये बताना कि तुम्हें sourav joshi की इस वीडियो से क्या सीखने को मिला। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो भी कर लेना। थोड़ा फनी वीडियो देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करना। बाकी मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो मजदूरी में। तो हाँ, thank you guys, thank you so much coming.